Welcome back to my channel, this is Khushboo. आज के इस वीडियो में हम the Hindu weekly current affairs discuss करेंगे, dated 12th February to 18th February 2023। So let's begin. सबसे पहले बात करते हैं न्यूली अपॉइंटेड गवर्नर्स की। सो इंडिया के छह स्टेट्स में नए गवर्नर्स अपॉइंट किए गए हैं। सबसे पहले हैं आंध्र प्रदेश के गवर्नर जो कि बने हैं जस्टिस एस अब्दुल नजीर जी। ये रिटायर्ड जस्टिस हैं और इनके बारे में आपको ये भी याद रखना है कि सुप्रीम कोर्ट के जिन बेंचेस ने कुछ इंपॉर्टेंट जजमेंट्स डिलीवर की थी, जैसे कि डीमोनेटाइजेशन, ट्रिपल तलाक केस में, अयोध्या डिस्प्यूट केस में, उन बेंचेस के भी ये पार्ट रह चुके हैं। नेक्स्ट बात करते हैं अरुणाचल प्रदेश के गवर्नर की, जो कि बने हैं लेफ्टिनेंट जनरल कैवल्य त्रिविक्रम परनाइक जी। ये भी रिटायर्ड लेफ्टिनेंट जनरल रहे हैं। इनके बारे में अगर आपको एग्जाम में ऐसे भी आ जाए कि लेफ्टिनेंट जनरल के टी परनाइक, तो आपने कंफ्यूज नहीं होना, चाहे कैवल्य त्रिविक्रम परनाइक लिखा हो चाहे के टी परनाइक लिखा हो, इट्स अ सेम थिंग। इनके बारे में आपको ये भी याद रखना है कि इन्होंने आर्मीज प्रेस्टीजियस नॉर्दर्न कमांड के एज अ कमांडर भी सर्व किया हुआ है। नेक्स्ट बात करते हैं असम के गवर्नर की, जिनका नाम है गुलाब चंद कटारिया या फिर जीसी कटारिया। इनके बारे में आपको ये याद रखना है कि ये राजस्थान असेंबली के सिटिंग लीडर ऑफ ऑपोजिशन भी रहे हैं। नेक्स्ट बात करते हैं हिमाचल प्रदेश के गवर्नर की, जिनका नाम है शिव प्रताप शुक्ला। इनके बारे में आपको ये याद रखना है कि ये फर्स्ट मोदी गवर्नमेंट के minister of state for finance रह चुके हैं। नेक्स्ट बात करते हैं झारखंड के गवर्नर की, जो कि बने हैं सीपी राधाकृष्णन जी। इनके बारे में आपको क्या याद रखना है कि ये टू टाइम लोकसभा मेंबर भी रह चुके हैं बीजेपी की साइड से, किस कोयम्बटूर कॉन्स्टिट्यूएंसी से। नेक्स्ट बात करते हैं सिक्किम के गवर्नर की, जो कि बने हैं लक्ष्मण प्रसाद आचार्य जी या फिर एलपी आचार्य जी। ये भी एक बीजेपी लीडर हैं, वो पहले यूपी लेजिस्लेटिव काउंसिल के मेंबर भी रह चुके हैं। इनके अलावा कुछ ऐसे स्टेट्स हैं जिनके गवर्नर्स चेंज किए गए हैं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं छत्तीसगढ़ के गवर्नर, जिनका नाम है जस्टिस बिस्व भूषण हरिचंदन जी। ये भी रिटायर्ड जस्टिस हैं। ये पहले आंध्र प्रदेश के गवर्नर थे, अभी ये छत्तीसगढ़ के गवर्नर बन गए हैं। इसके बाद है अनुसुईया उइके। ये पहले छत्तीसगढ़ के गवर्नर थे, अब ये मणिपुर के गवर्नर बन गए हैं। नेक्स्ट है ला गणेशन। ये पहले मणिपुर के गवर्नर थे, अब ये नागालैंड के गवर्नर बन चुके हैं। इनके बाद है फागू चौहान जी। ये पहले बिहार के गवर्नर थे, अब ये बन गए हैं मेघालय के गवर्नर। इनके बाद है राजेंद्र विश्वनाथ अरलेकर, जो पहले हिमाचल प्रदेश के गवर्नर थे, अब ये बन गए हैं महाराष्ट्र के।
नेक्स्ट है brigadier doctor B D Mishra ji, ये भी रिटायर्ड ब्रिगेडियर हैं। ये पहले अरुणाचल प्रदेश के गवर्नर थे, अब ये बन गए हैं लद्दाख के गवर्नर। तो इनके भी आपको नाम याद रखने हैं। आप ये याद रख सकते हैं खाली अगर आपको दोनों स्टेट्स में कंफ्यूजन है कि अभी ये किस स्टेट के गवर्नर हैं। अगर तो आप दोनों स्टेट्स के नाम याद कर लोगे that's that's a very great thing. लेकिन अगर आपको नहीं याद होता तो आप सिर्फ ये याद रख लें कि ये अभी किस स्टेट के गवर्नर बने हैं। अब बात करते हैं कि जो गवर्नर्स हैं इनके अपॉइंटमेंट का क्या प्रोसेस होता है। सबसे पहले तो आपको यहाँ पे एक वर्ड दिख रहा होगा, अपॉइंटमेंट। तो आपको अपॉइंटमेंट वर्ड से ये याद रखना है कि जो गवर्नर्स होते हैं ये कभी भी इलेक्ट नहीं होते। इलेक्ट मीन्स इनकी गवर्नर की पोस्ट के लिए कभी भी इलेक्शंस नहीं होते, गवर्नर्स हमेशा नियुक्त किए जाते हैं। गवर्नर किसी भी स्टेट के अपॉइंट किए जाते हैं by the president of India under his warrant and seal under the article 155 of constitution. So संविधान के आर्टिकल 155 के अंडर प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया किसी भी स्टेट के गवर्नर को अपॉइंट करते हैं under his warrant and seal. Next बात करते हैं इनके इंपॉर्टेंट, इनके रिगार्डिंग इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स के बारे में। So article 153 of the constitution says there shall be a governor for each state. So जो गवर्नर होते हैं वो आर्टिकल 153 के अंडर होते हैं। आर्टिकल 153 ये कहता है कि हर स्टेट का एक गवर्नर होना चाहिए। जो गवर्नर होते हैं इनकी टर्म होती है पांच साल, लेकिन according to the article 156 of the constitution जो गवर्नर होते हैं they shall hold office during the pleasure of the president. That means पांच साल से पहले भी प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया इनको अपनी सीट से इनको डिस्क्वालीफाई कर सकते हैं। जो गवर्नर होते हैं they must be citizen of India and उनकी जो एज है मिनिमम थर्टी फाइव ईयर्स होनी चाहिए। गवर्नर के बारे में एक आपको और इम्पोर्टेंट पॉइंट याद रखना है कि जो गवर्नर होते हैं सिटिंग गवर्नर, वो ना तो एमपी होने चाहिए यानी कि मेंबर ऑफ पार्लियामेंट होने चाहिए, ना ही वो member of state legislative assembly होने चाहिए और ना ही गवर्नर के अलावा कोई भी और ऑफिस ऑफ प्रॉफिट इन, इनके द्वारा होल्ड किया होना चाहिए। तो अगर कोई भी एमपी या एमएलए गवर्नर बनते हैं तो उनको एमपी, एमएलए या कोई भी और पोजीशन से रिजाइन करना पड़ता है। अब बात करते हैं इस्लामिक रेवोल्यूशन की। सो ईरान ने recently forty fourth anniversary celebrate की है इस्लामिक रेवोल्यूशन की। इस्लामिक रेवोल्यूशन थी वो 1978-1979 में हुई थी। इस्लामिक रेवोल्यूशन को ईरानियन रेवोल्यूशन भी बोला जाता है। ये एक पॉपुलर अपराइजिंग थी जो कि 1978-79 में हुई थी ईरान में।
जिसका रिज़ल्ट ये हुआ था कि जो वहाँ पर मोनार्की थी, उसको हटाकर वहाँ पे रिपब्लिक सेट कर दिया गया था। दैट मीन्स अभी वहाँ पर कोई किंग या क्वीन नहीं राज करता, वहाँ पे रिपब्लिक है अभी। तो इस्लामिक रिपब्लिक की एस्टेब्लिशमेंट हुई थी as a result of Islamic revolution जिसकी रिसेंटली फोर्टी फोर्थ एनिवर्सरी ईरान में सेलिब्रेट की गई है। नेक्स्ट बात करते हैं वाइब्रेंट विलेजेस प्रोग्राम की। सो यूनियन कैबिनेट ने सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम जिसका नाम है वाइब्रेंट विलेजेस प्रोग्राम वो अप्रूव किया है फॉर द ईयर 2022-2023 जिसके लिए 4800 करोड़ रुपीस की एलोकेशन की गई है। इस स्कीम में किया क्या जाएगा कि इस स्कीम के अंडर जो भी विलेजेस हैं, उनमें असेंशियल इंफ्रास्ट्रक्चर क्रिएट करने के लिए फंड प्रोवाइड किए जाएँगे और साथ ही साथ वहाँ के लोगों के लिए लाइवलीहुड अपॉर्चुनिटीज़ क्रिएट की जाएँगी। इसका मेन एम है, जो भी लोग बॉर्डर विलेजेस में रहते हैं, उनकी लाइफ को, उनकी लाइफ क्वालिटी को इम्प्रूव करना। तो आपको वाइब्रेंट विलेज प्रोग्राम के ये मेन पॉइंट्स याद रखने हैं। नेक्स्ट बात करते हैं रिसेंटली जो ICAO aviation safety oversight rankings publish की गई है, उसमें इंडिया का क्या रैंक रहा है? तो इंडिया का रैंक है जो वो फिफ्टी फिफ्थ रहा है एविएशन सेफ्टी ओवरसाइट रैंकिंग्स में। प्रीवियसली इंडिया की जो रैंकिंग थी वो थी 112 लेकिन अभी इंडिया की रैंकिंग में काफ़ी अच्छी इंप्रूवमेंट देखने को मिली है और जो करंट रैंक है इंडिया का वो है 55 अब बात करते हैं इंपॉर्टेंट प्लेसेस की जो न्यूज़ में थी और वो क्यों न्यूज़ में थी। सबसे पहले है चाइना। चाइना इसलिए न्यूज़ में था क्योंकि China Aksai Chin railway line plan कर रहा है तिब्बत और जिनजियांग रीजन को कनेक्ट करने के लिए। जिनजियांग रीजन चाइना का ही एक पार्ट है। सो जो अक्साई चिन रेलवे लाइन होगी, इसकी प्लानिंग की जा रही है तिब्बत और जिनजियांग रीजन को कनेक्ट करने के लिए। ये रेलवे लाइन एलएसी यानी कि लाइन ऑफ़ एक्चुअल कंट्रोल के बिल्कुल पास से गुजरेगी और जो अक्साई चिन रीजन है, जो कि डिस्प्यूटेड रीजन है एक, उसके थ्रू ये पास करेगी। अगर हम इस रेलवे लाइन की बात करें तो ये railway line basically G 219 national highway के कोर्स को फॉलो करे। इसके बारे में आपको एक और इम्पोर्टेंट पॉइंट याद रखना है कि जो 1962 इंडो चाइना वॉर हुई थी, उसमें भी जो जिनजियांग तिब्बत हाईवे था, जब उसकी कंस्ट्रक्शन हुई थी थ्रू अक्साई चिन रीजन, इसकी वजह से इंडिया एंड चाइना में काफ़ी टेंशन से ट्रिगर हुई थी।
अक्साई चिन रीजन है, ये काफी डिस्प्यूटेड है, आपको याद रखना है। नेक्स्ट बात करते हैं न्यूजीलैंड की। न्यूजीलैंड इसलिए न्यूज में था क्योंकि न्यूजीलैंड के प्राइम मिनिस्टर ने सिटीजन्स को बोला है कि वो साइक्लोन गैब्रियल के लिए प्रिपेयर रहें। साइक्लोन क्या होता है ये हमने पहले भी डिस्कस किया था, यहाँ पे मैं आपको एक ब्रीफ में बता देती हूँ। सो जो साइक्लोन्स होते हैं ये एक ट्रॉपिकल स्टॉर्म्स होते हैं, तूफान के टाइप ही होते हैं, जो कि बहुत ही हाई स्पीड के विंड्स के द्वारा क्रिएट किए जाते हैं। इनके बीच में बिल्कुल सेंटर में जो एटमॉस्फेरिक प्रेशर होता है वो बहुत लो होता है। तो आप ऐसे याद रख सकते हो कि एक बहुत ही गोल सर्कल है जिसके बीच में लो एटमॉस्फेरिक प्रेशर है और उसको विंड्स ने, हाई स्पीड विंड्स ने उसको कवर किया हुआ है, उसको हम बोलते हैं साइक्लोन। साइक्लोन्स होते हैं बहुत ही डिजास्टरस भी हो सकते हैं, बहुत हाई इंटेंसिटी के स्टॉर्म्स भी हो सकते हैं। तो आपको ये याद रखना है कि साइक्लोन गैब्रियल था जो, वो किस रीजन में प्रोमिनेंट था, वो था न्यूजीलैंड में। बात करते हैं उड़ीसा की। सो उड़ीसा इसलिए न्यूज में था क्योंकि उड़ीसा के कैबिनेट ने एक प्रपोजल अप्रूव किया है for the amendment to the Odisha civil services OCS pension rules 1992, जिसमें ये होगा कि जो सिंगल डिपेंडेंट ट्रांसजेंडर पर्सन है उनके लिए उनको अलाउ किया जाएगा to avail the family pension in case of the death of her parents in government service. अगर उनके पेरेंट्स ने गवर्नमेंट सर्विस में सर्व किया है तो उनकी जो पेंशन है वो ले सकेंगे जो सिंगल डिपेंडेंट ट्रांसजेंडर पर्सन होंगे। नेक्स्ट न्यू दिल्ली की। सो न्यू दिल्ली इसलिए न्यूज में था क्योंकि honourable prime minister of India Narendra Modi ji ने ट्राइफेड के आदि महोत्सव का इनॉग्रेशन किया है, जो कि हुआ है मेजर ध्यानचंद स्टेडियम में न्यू दिल्ली के। जो आदि महोत्सव है ट्राइफेड का फ्लैगशिप इवेंट होता है, जिसमें ट्राइबल्स की, जो ट्राइबल लोग होते हैं उनकी एग्जीबिशन कम सेल लगती है, जैसे ट्राइबल हैंडीक्राफ्ट्स हो गए, हैंडलूम हो गया, पेंटिंग्स हो गई, ज्वेलरी हो गई, या उनके बहुत सारे ऐसे प्रोडक्ट्स होते हैं जो उनके कल्चर को रिप्रेजेंट करते हैं। ट्राइफेड की अगर बात करें तो ट्राइफेड की फुल फॉर्म होती है tribal cooperative marketing development federation of India limited, जो कि ट्राइबल लोगों के लिए ही उनकी प्रोडक्ट्स की सेल के लिए, उनकी प्रमोशन के लिए एक डेवलपमेंट का काम भी करती है। करंट ट्राइबल अफेयर्स मिनिस्टर हैं इंडिया के अर्जुन मुंडा। तो आपने ये सभी पॉइंट्स याद रखने हैं। अब बात करते हैं टर्की एंड सीरिया की। सो टर्की एंड सीरिया इसलिए न्यूज में थे क्योंकि वहां पर बहुत ही हाई इंटेंसिटी अर्थक्वेक्स ने हिट किया है। इसके रिगार्डिंग हमने एक short video बनाई थी जिसमें हमने काफी डिटेल से डिस्कस की थी, जैसे कि टर्की के इंपॉर्टेंट ज्योग्राफिकल फैक्ट्स हो गए, इस अर्थक्वेक का क्या रीजन हो सकता है पॉसिबल, वो हो गया।
वो आपने उसका आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहाँ पर जाके देख सकते हैं अगर आपने नहीं देखी तो। यहाँ पर आपके लिए क्वेश्चन है कि जो टर्की है और सीरिया है, इन दोनों की कैपिटल क्या है, वो आपको कमेंट सेक्शन में बताना है। नेक्स्ट बात करते हैं सऊदी अरेबिया की। सो सऊदी अरेबिया इसलिए न्यूज में था क्योंकि सऊदी अरेबिया अपना फर्स्ट एवर एस्ट्रोनॉट भेजेगा स्पेस मिशन के लिए 2023 के सेकेंड हाफ में। उनकी एक एस्ट्रोनॉट है रियाना बरनवी, जो कि fellow Saudi male astronaut Ali Al Qarni को ज्वाइन करेंगी और ये दोनों इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन में जाएँगे। जो एस्ट्रोनॉट्स हैं ये ए एक्स टू स्पेस मिशन के क्रू को ज्वाइन करेंगे और ये जो मिशन है ये यूएसए से लॉन्च किया जाएगा। इसके अलावा आपको एक चीज और याद रखनी है कि जो यूएई है, यूनाइटेड अरब एमिरेट्स, ये फर्स्ट अरब कंट्री है जिसने अपने एक सिटीजन को स्पेस में भेजा था। तो आपको ये दोनों पॉइंट्स याद रखने हैं। कई बार कंफ्यूजन हो जाती है कि अगर सऊदी अरेबिया का ये फर्स्ट एस्ट्रोनॉट है तो क्या पता ये फर्स्ट अरब कंट्री भी हो। नहीं, फर्स्ट अरब कंट्री थी यूएई और सऊदी अरेबिया के जो एस्ट्रोनॉट्स जा रहे हैं वो है Rayyanah Barnawi and Ali Al Qarni. जो रयाना बरनवी हैं ये फीमेल एस्ट्रोनॉट हैं और इससे सऊदी अरेबिया अपनी एक कंजर्वेटिव इमेज को भी इम्प्रूव करने के लिए काम कर रहा है कि पूरे वर्ल्ड में ये इमेज ना बने कि वहाँ पर जो फीमेल्स हैं उनको काम करने की इतनी परमिशन नहीं की जा, दी जाती। नेक्स्ट है विशाखापट्टनम। विशाखापट्टनम इसलिए न्यूज में था क्योंकि वहाँ पर two day global tech summit start हुई है। The series of G20 Tech and Business events began with the two-day Global Tech Summit in Vizag. So जो जीटीएस है इसमें क्या होगा, बहुत सारे लोग जो कि टेक्नोलॉजी के फील्ड में है, फार्मा के फील्ड में है, एग्रीकल्चर इंडस्ट्री से रिलेटेड लोग, वो सभी एक साथ आएँगे to discuss the latest trends and advancements जो कि ग्लोब के अक्रॉस प्रिवेल करती हैं और उनकी हेल्प से नई नई एडवांसमेंट्स और डेवलपमेंट्स की जाएँगी। नेक्स्ट बात करते हैं मध्य प्रदेश की। मध्य प्रदेश इसलिए न्यूज में था क्योंकि रिसेंटली 12 चीता लाए गए हैं साउथ अफ्रीका के जोहान्सबर्ग से मध्य प्रदेश के कुनो नेशनल पार्क में। इसमें 5 फीमेल चीता हैं और 7 मेल चीता हैं। लास्ट ईयर सितंबर 2022 में भी हमने नामीबिया से 8 चीता लाए थे, नामीबिया से लाकर उनको कुनो नेशनल पार्क में इंट्रोड्यूस किया गया था। इसके रिलेटेड भी हमने एक short video बनाई है जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप वो डेफिनेटली देखिए। उसमें बहुत सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हमने डिस्कस किए थे।
नेक्स्ट बात करते हैं फिर से मध्य प्रदेश की। सो मध्य प्रदेश इसलिए अगेन न्यूज़ में था क्योंकि वहाँ पर तेईस इंडियन एंटीक्स एग्जिबिट किए जाएँगे। उनकी जो स्टोरीज हैं, वो जी ट्वेंटी डेलीगेट्स को बताई जाएगी मध्य प्रदेश के खजुराहो में। इसका मेन एम होगा to strengthen the mechanism to prevail the illicit trafficking in antiques कि जो एंटीक पीसेस होते हैं, उनमें जो ट्रैफिकिंग होती है स्मगलिंग होती है, उसका जो मैकेनिज्म है, उसको खत्म करना। उसके बाद जो स्टोरीज हैं इसके रिलेटेड वो नरेट की जाएगी वर्चुअल रियलिटी मोड में एक 900 ईयर ओल्ड पैरेट लेडी के द्वारा, जो कि एक सैंडस्टोन स्कल्पचर है एक वुमेन का, जिसने पैरेट होल्ड किया हुआ है, जो कि हम 2017 में कनाडा से वापस लेकर आए थे। तो आपको ये सभी पॉइंट्स याद रखने हैं। एक तो पैरेट लेडी कहाँ पर है, मध्य प्रदेश के खजुराहो में। जी ट्वेंटी के रिगार्डिंग है तो भी इंपॉर्टेंट न्यूज़ है। और ये किस रिलेटेड इसमें काम किया जाएगा वो भी हमने डिस्कस कर लिया। अब बात करते हैं यूएई की। सो यूएई इसलिए न्यूज़ में था क्योंकि यूएई में एक नया इंटरफेथ सेंटर बनेगा जो कि यूएई का फ़र्स्ट साइनागॉग जिसमें हो बना, बनाया जाएगा। इस सेंटर में मॉस्क होगी, मस्जिद होगी, एक चर्च होगी और कंट्री का यूएई का पहला साइनागॉग होगा। साइनागॉग क्या है? अब्राहमिक फैमिली का हाउस होगा। इसका मेन एम होगा इंटरफेथ को एग्जिस्टेंस को प्रमोट करना एक मुस्लिम नेशन में, यानी कि एक मुस्लिम राष्ट्र में सभी फेथ के, सभी रिलीजन्स के को एग्जिस्टेंस को ये प्रमोट करेगा। नेक्स्ट बात करते हैं बेंगलुरु की। सो बेंगलुरु इसलिए न्यूज़ में था क्योंकि एशिया का एशिया का सबसे बड़ा शो एरो इंडिया 2023 इनॉग्रेट किया है बेंगलुरु में honourable prime minister Narendra Modi ji ने। जो ये एरो इंडिया इवेंट होता है, ये क्यों ऑर्गेनाइज किया जाता है? ये किया जाता है to promote the export of indigenous production and exports of aerial platforms and attract the foreign investment in the इसके बाद है मुंबई। सो मुंबई इसलिए न्यूज़ में था क्योंकि मुंबई में राष्ट्रीय संस्कृति महोत्सव स्टार्ट हुआ है। ये जो फेस्टिवल है राष्ट्रीय संस्कृति महोत्सव, ये मिनिस्ट्री ऑफ़ कल्चर के द्वारा ऑर्गेनाइज किया गया है और इसका जो मेन एम है वो ये है कि नेशनल यूनिटी एंड इंटीग्रिटी को प्रमोट करना थ्रू कल्चरल एक्सचेंजेस। तो आपको याद रखना है कि राष्ट्रीय संस्कृति महोत्सव क्या है, इसका क्या एम है, कौन ऑर्गेनाइज करता है और कहाँ पर ऑर्गेनाइज किया गया है। सभी पॉइंट्स आपको याद रखने हैं।
इसके बाद है न्यू दिल्ली। न्यू दिल्ली इसलिए न्यूज़ में था क्योंकि न्यू दिल्ली में फाइव डे महाकुंभ ऑफ़ स्टैम्प्स जिसका नाम है अमृत पेक्स 2023 वो न्यू दिल्ली के प्रगति मैदान में स्टार्ट हुआ है। ये एक नेशनल फिलाटेलिक एग्जीबिशन है जिसमें बहुत सारे स्टैम्प्स की एग्जीबिशन लगती है। अब इसका आपको नाम भी याद रखना है, अमृत पेक्स किसके रिलेटेड है, स्टैम्प्स के रिलेटेड है और कहाँ पे ऑर्गेनाइज किया गया है, ये भी आपको याद रखना है। नेक्स्ट बात करते हैं आगरा की। आगरा इसलिए न्यूज़ में था क्योंकि आगरा में जी ट्वेंटी एम्पावर ग्रुप की मीटिंग हुई है। इसका जो इस मीटिंग का मेन फोकस था, वो था वमेन की डेवलपमेंट से वमेन लेड डेवलपमेंट तक शिफ्ट करना, यानी कि हमने सिर्फ़ वमेन डेवलपमेंट पे काम नहीं करना, हमने वमेन को, वमेन के द्वारा लीड की हुई डेवलपमेंट को प्रमोट करना है कि वमेन खुद लीड करके डेवलपमेंट में प्रमोट करें, पार्टिसिपेट करें, उसमें कंट्रीब्यूट करें। नेक्स्ट बात करते हैं दुबई की। दुबई इसलिए न्यूज़ में था क्योंकि वर्ल्ड की गवर्नमेंट समिट 2023 दुबई में होगी 13 February से लेकर 2023 का इसका थीम है शेपिंग फ्यूचर गवर्नमेंट्स। जो गवर्नमेंट समिट होती है, ये एक ग्लोबल फोरम है जो कि हर साल दुबई में होस्ट की जाती है। इस समिट में गवर्नमेंट के, बिज़नेस फ्रेटर्निटी के, टेक्नोलॉजी, सिविल सोसाइटी, इन सभी के लीडर्स इकट्ठे आते हैं to discuss the pressing issues जो कि ह्यूमैनिटी फेस करती है और इसके साथ साथ जो गवर्नमेंट है पूरे दुनिया में उनके फ्यूचर को शेप करती है। नेक्स्ट बात करते हैं पुणे की। पुणे इसलिए न्यूज़ में था क्योंकि पुणे में रिसेंटली रिवर सिटीज़ अलायंस की एनुअल मीटिंग होस्ट की गई है, जिसका नाम है धरा। धरा की फुल फॉर्म है driving holistic action for urban rivers. इसके अंडर क्या काम किया जाएगा कि जो रिवर सिटी अलायंस है, ये एक डेडिकेटेड प्लेटफॉर्म है इंडिया की रिवर सिटीज़ के लिए, जिसके अंडर जो सस्टेनेबल मैनेजमेंट है अर्बन रिवर्स की, इसके रिगार्डिंग डिस्कशन की जाएगी और इंफॉर्मेशन और आइडियाज़ को एक्सचेंज किया जाएगा। सबको याद रखना है धरा की क्या फुल फॉर्म है, धरा किसके रिलेटेड है और इसकी एनुअल मीटिंग है जो रिवर सिटीज़ अलायंस की कहाँ पर हुई है। नेक्स्ट बात करते हैं जम्मू एंड कश्मीर। जम्मू एंड कश्मीर इसलिए न्यूज़ में था क्योंकि जम्मू एंड कश्मीर में 2023 की पहली लोक अदालत ऑर्गेनाइज की गई है by the legal services authority and ये पूरे यूटी में, पूरे थ्रू आउट द यूटी ये ऑर्गेनाइज की गई है। नेक्स्ट बात करते हैं हरियाणा की। हरियाणा इसलिए न्यूज़ में था क्योंकि हरियाणा की स्टेट पुलिस को प्रेसिडेंट्स कलर अवार्ड मिला है और ये अवार्ड उनको दिया है union home minister Amit Shah ji ने।
14 February 2023 को। इसके बाद बात करते हैं मुंबई की। मुंबई में इंडिया की, पूरे भारत की पहली electric AC double decker bus inaugurate की गई है। तो आपने याद रखना है कि भारत की पहली electric AC double decker bus कहाँ पर इनॉग्रेट की गई है? महाराष्ट्र के मुंबई में। तो आपको स्टेट भी याद रखनी है, सिटी भी, दोनों में से कुछ भी आपसे पूछा जा सकता है। इसके बाद है कटक, जो कि उड़ीसा में है। कटक इसलिए न्यूज में था क्योंकि कटक में honourable president of India Draupadi Murmu ji ने second Indian rice congress inaugurate की है। तो आपको याद रखना है कि इंडियन राइस कांग्रेस का सेकेंड एडिशन रिसेंटली कहाँ पर इनॉग्रेट किया गया है, कहाँ पर कंडक्ट किया गया है, ये हुआ है उड़ीसा के कटक में। इसके बाद है लद्दाख। लद्दाख इसलिए न्यूज में था क्योंकि लद्दाख इंडिया का पहला फ्रोजन लेक मैराथन होस्ट करेगा। कहाँ पर होगा? पेंगोंग सो लेक पर। तो आपको याद रखना है कि पेंगोंग सो लेक कहाँ पर है और लद्दाख में कौन सा ऐसा मैराथन है जो इंडिया की पहली होस्ट करेगा लद्दाख, या फिर ये भी क्वेश्चन आ सकता है कि इंडिया का पहला फ्रोजन लेक मैराथन कहाँ पर होस्ट किया जाएगा। अब बात करते हैं पर्सन्स इन न्यूज की। सबसे पहले है निक्की हेली। सो निक्की हेली जो कि फॉर्मर यूएस एम्बेसडर थी टू द यूएन, उन्होंने अनाउंस किया है कि वो 2024 के यूएस प्रेसिडेंशियल इलेक्शंस के लिए बिड करेंगी। यहाँ पर उनके वो आपके, आपको उनकी पिक्चर भी दिख रही है। इसके बाद है गोविंद राज। गोविंद राज कौन है? ये बास्केटबॉल फेडरेशन ऑफ इंडिया के प्रेसिडेंट हैं। ये इसलिए न्यूज में थे क्योंकि अब ये फीबा के एशिया प्रेसिडेंट बनेंगे। फीबा की फुल फॉर्म है the international basketball federation. Govind Raj ji की भी यहाँ पर आपको पिक्चर दिख रही है। क्रिस्टोडौलिडस ये सिप्रस के नेक्स्ट प्रेसिडेंट बने हैं। सिप्रस एक आइलैंड नेशन है जो कि मेडिटेरेनियन सी के ईस्टर्न साइड है। यहाँ पर आपको मैप भी छोटा सा शो किया हुआ है जिसमें आपको दिख रहा है जो सिप्रस है मेडिटेरेनियन सी के ईस्टर्न साइड है। तो आपको याद रखना है सिप्रस की थोड़ी सी लोकेशन और ये एक आइलैंड नेशन है और इनके नेक्स्ट प्रेसिडेंट कौन बने हैं। इसके बाद है निरुपंकर दत्तात्रेय नारायण धर्म अधिकारी, जिनको पॉपुलरली अप्पा साहेब धर्म अधिकारी जी के नाम से जाना जाता है। इनको रिसेंटली महाराष्ट्र भूषण अवार्ड मिला है। ये एक सोशल एक्टिविस्ट हैं। इनकी अगर बात करें तो इनको 2017 में पद्मश्री अवार्ड भी मिला था।
इनके बारे में आपको एक और पॉइंट याद रखना है कि जो इनके फादर थे, नाना साहेब धर्म अधिकारी जी, इनको भी सेम अवार्ड मिला था 2008 में। तो कई बार ऐसे ही क्वेश्चन आ जाता है। नेक्स्ट बात करते हैं मोहम्मद शहाबुद्दीन चुप्पू की। ये इसलिए न्यूज में थे क्योंकि ये बांग्लादेश के ट्वेंटी सेकेंड प्रेसिडेंट बने हैं। तो आपको याद रखना है कि बांग्लादेश के नए प्रेसिडेंट कौन बने हैं, क्योंकि बांग्लादेश इंडिया का नेबरिंग कंट्री है, तो इनके इसके बारे में भी क्वेश्चन आपके एग्जाम्स में पूछे जा सकते हैं। नेक्स्ट है एंजेला मर्कल, जो कि फॉर्मर जर्मन चांसलर थी। इनको यूनेस्को का पीस प्राइज मिला है। ये अवार्ड प्राइज उनको इसलिए दिया गया है क्योंकि इन्होंने 2015 में रिफ्यूजीज को एक्सेप्ट करने के लिए इन्होंने एग्री किया था जर्मन टेरिटरी में रिफ्यूजीज को एक्सेप्ट करने के लिए। तो आपको इनका रीजन भी याद रखना है और किसको मिला था ये भी याद रखना है। इसके अलावा अगर आप थोड़ी सी स्टोरी सुनते हैं किसी भी न्यूज़ के रिलेटेड तो आपको चीजें याद हो जाती हैं इजीली, इसलिए ये स्टोरीज यहाँ पर आपको साथ में बताई जाती हैं सो दैट आपको हर चीज क्रैम करने की जरूरत ना पड़े। इसके बाद बात करते हैं अनिकेत सुनील तलाती की। ये इसलिए न्यूज में थे क्योंकि ये आईसीएआई के नए प्रेसिडेंट बने हैं। आईसीएआई की क्या फुल फॉर्म है आपको कमेंट सेक्शन में बतानी है। इसके बाद है डॉक्टर महेंद्र मिश्रा। ये इसलिए न्यूज में थे क्योंकि इनको इंटरनेशनल मदर लैंग्वेज अवार्ड मिलेगा फॉर ईयर 2023। ये अवार्ड उनको मिलेगा इंडिया में मदर लैंग्वेज को प्रमोट करने के लिए। इनके बारे में आपको ये भी याद रखना है कि ये ऐसे पहले इंडियन हैं जिनको मदर लैंग्वेज अवार्ड मिलेगा, तो काफी इंपॉर्टेंट है, आपको याद रखना है doctor Mahendra Mishra ji. The first news is about women premier league. So जैसे आईपीएल होते हैं जिसमें मेंस क्रिकेट प्लेयर पार्टिसिपेट करते हैं, उसी तरह वुमेन का भी आईपीएल होगा। इसका फर्स्ट सीजन मार्च 2023 में स्टार्ट होगा। इसके जो मैचेस हैं वो मुंबई एंड नवी मुंबई में खेले जाएँगे। अगर हम डब्ल्यूपीएल के फर्स्ट सीजन की बात करें तो इसमें पाँच टीम पार्टिसिपेट करेंगी जिनके नाम है Gujarat Giants, UP Warriors, Mumbai Indians, Delhi Capitals, Royal Challengers Bangalore. ये पाँच टीम्स हैं। इसके रिगार्डिंग भी हमने एक short video बनाई थी जिसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वो आप वीडियो जरूर देखिए। इसमें हमने बहुत सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स डिस्कस किए थे। नेक्स्ट न्यूज है about International Olympic Committee. International Olympic Committee ने 19 जनवरी से लेकर 1 फरवरी 2024 में जो विंटर यूथ ओलंपिक गेम्स होंगी जो कि कोरिया के गैंगवन में होंगी, उसके लिए जो मेडल डिजाइन करेंगे उस मेडल डिजाइन के लिए पूरे दुनिया से क्रिएटिव माइंड्स को इनवाइट किया है। उनका एक कंपटीशन किया जाएगा और जो भी मेडल का डिजाइन उनको अच्छा लगेगा वो शायद इस ओलंपिक गेम्स में उस मेडल डिजाइन को फिक्स किया जाए।
नेक्स्ट बात करते हैं आरसीबी यानी कि रॉयल चैलेंजर्स बेंगलोर की। सो, जो रॉयल चैलेंजर्स बेंगलोर हैं इन्होंने सानिया मिर्जा को आरसीबी में इनवाइट किया है as the team mentor for women premier league 2023। इसके बाद है चेतन शर्मा। चेतन शर्मा जो कि बीसीसीआई के senior men's national selection committee के चेयरमैन थे, उन्होंने रिजाइन कर दिया है। इन ये काफी टाइम से न्यूज में चल रहे थे, इनमें कुछ एलिगेशंस लगी हुई थी कुछ इंफॉर्मेशन लीक करने के लिए, तो अब इन्होंने रिजाइन कर दिया है, आपको याद रखना है। इसके बाद है जे जे लाल पेखलुआ जो कि इंडिया के one of the finest strikers हैं, इन्होंने भी अनाउंसमेंट, रिटायरमेंट अनाउंस कर दी है। इनके बारे में आपको ये भी याद रखना है कि इन्होंने सिक्स सीजन्स में पार्टिसिपेट किया जो कि 2014-15 से इन्होंने स्टार्ट किया था और इन्होंने इंडियन सुपर लीग दो बार जीता है। इनके बारे में आपको ये भी याद रखना है कि ये इस क्लब के हाईएस्ट गोल स्कोरर भी हैं और इसके साथ साथ इंडियन सुपर लीग के थर्ड हाईएस्ट गोल स्कोरर भी रहे हैं। इसके बाद है फिफ्थ खेलो यूथ इंडियन गेम्स जो कि हुई है मध्य प्रदेश के भोपाल में। इन खेलो इंडिया यूथ गेम्स में सबसे टॉप किया है महाराष्ट्र ने, सेकंड नंबर पे है हरियाणा और थर्ड नंबर पे है मध्य प्रदेश, जिस स्टेट ने ये गेम्स होस्ट भी की थी। नेक्स्ट बात करते हैं जीन एरिक वर्गन की, जिन्होंने हैदराबाद ई प्रिक्स जीता है। ये जो पहला इंडिया का फार्मूला ई रेस था, फर्स्ट टाइम इंडिया में होस्ट किया गया था, तो आपको याद रखना है इंडिया का पहला था इस ये। सेकंड पॉइंट कहाँ पे कंडक्ट हुआ है, थर्ड पॉइंट इसमें कौन विनर रहे हैं। इसके बाद है वू यिबिंग जो कि पहले चाइनीज मैन बने हैं जिन्होंने एटीपी टूर टाइटल जीता है यूएसए के जॉन इस्नर को डिफीट करने के बाद। ये जो टेनिस टूर्नामेंट्स थे ये हुए थे टेक्सास के डलास में। नेक्स्ट है former England captain E Morgan, इन्होंने भी क्रिकेट के सभी फॉर्म्स में रिटायरमेंट अनाउंस कर दी है। इसके बाद है Indian women cricket player Smriti Mandhana, ये डब्ल्यूपीएल यानी कि वुमेन्स प्रीमियर लीग के सबसे ज्यादा एक्सपेंसिव प्लेयर बनी हैं और ये आरसीबी की टीम की साइड की साइड से खेलेंगी। इसके बाद है रियल मैड्रिड जो कि एक क्लब है, इन्होंने सऊदी अरेबिया के अल हिलाल क्लब को वर्ल्ड कप 2023 में हरा दिया है और इन्होंने इसके साथ साथ फिफ्थ टाइम रिकॉर्ड विन हासिल की है। ये जो फाइनल्स थे ये हुए थे मोरक्को में।
नेक्स्ट बात करते हैं बैंकिंग न्यूज की। सो जो बैंक ऑफ महाराष्ट्र है, इसने अपना पहला प्राइवेट क्लाउड प्लेटफॉर्म लॉन्च किया है, जिसका नाम है महाबैंक नक्षत्र। इसका मेन काम क्या है? डिजिटल इंफ्रास्ट्रक्चर को स्ट्रेंथन करना और इसमें high performance cloud capabilities facilitate की करवाई जाएंगी फॉर डिजिटल इंफ्रास्ट्रक्चर एंड इसके साथ साथ बैंक की एप्लीकेशंस भी होस्ट की जाएंगी। अब बात करते हैं मिसलेनियस न्यूज की। सबसे पहले है वर्ल्ड की longest river cruise MV Ganga Vilas, जो कि एक privately operated three deck cruise vessel है। ये अपने वर्ल्ड रिकॉर्ड क्रिएट करने के कोर्स पर है। ये वर्ल्ड रिकॉर्ड क्रिएट करेगी लॉन्गेस्ट सेल करने के लिए अलोंग सेवरल रिवर सिस्टम्स। ये अभी रिसेंटली असम में एंटर हो गई है बांग्लादेश से। इसको यूपी के वाराणसी को छोड़े, मतलब वाराणसी से चले चले थर्टी नाइन डेज हो गई हैं। तो आपको याद रखना है कि ये कहाँ से चली थी, यूपी के वाराणसी से, और ये कहाँ जाएगी, असम तक जाएगी। नेक्स्ट है रिसेंटली एनिमल वेलफेयर बोर्ड ने अपनी अपील विदड्रॉ की है। पहले इन्होंने एक अपील फाइल की थी कि जो 14 फरवरी है, जिसको वैलेंटाइन डे सेलिब्रेट किया जाता है, उसको काउ हग डे की तरह सेलिब्रेट किया जाए, लेकिन अब इन्होंने अपनी अपील विदड्रॉ मतलब यानी कि वापस ले ली है। Recently six edition of joint Indo US exercise Tarkash ये कंक्लूड किया गया है चेन्नई में। इंडिया की साइड साइड से इसमें एनएसजी यानी कि नेशनल सिक्योरिटी गार्ड और यूएसए की स्पेशल ऑपरेशंस फोर्स ने पार्टिसिपेट किया था। इसके बाद है इंडिया के पहले national metro rail knowledge centre जो कि बनेगा दिल्ली में। तो आपको याद रखना है कि इंडिया का पहला national metro rail knowledge centre कहाँ पे बनाए, बनाया जाएगा। इसके बाद है पेटीएम जो कि एक प्राइवेट कंपनी है, इसने क्यूआर कोड लॉन्च किया है जी ट्वेंटी थीम के साथ to celebrate the G twenty presidency of India. तो आपको याद रखना है कि कौन सी ऐसी कंपनी है जिसने ऐसा कोई क्यूआर कोड स्पेशल लॉन्च किया है इंडिया की जी ट्वेंटी की प्रेसिडेंसी को सेलिब्रेट करने के लिए। इसके बाद है एक्सरसाइज धर्म गार्डियन। ये Indo Japan joint military exercise है जिसका नाम है धर्म गार्डियन, जो कि जापान में स्टार्ट होगी। तो आपको याद रखना है कि धर्म गार्डियन किन दो कंट्रीज की जॉइंट मिलिट्री एक्सरसाइज है, ये है इंडिया एंड जापान की, और ये कंडक्ट की जाएगी जापान में। इसके बाद है इंडियन आर्मी को पूरी दुनिया का, वर्ल्ड का पहला फुली ऑपरेशन स्वरम ड्रोन सिस्टम मिलेगा। ये जो ड्रोन सिस्टम है, ये इंडियन आर्मी को पूरी दुनिया का पहला मेजर आर्म्ड फोर्सेस बना देगा, जो कि ऐसे हाई रेंज की ड्रोन्स के साथ ऑपरेशन चलाएँगी। इसके बाद है यूआईडीएआई का नया artificial intelligence based chatbot Aadhaar Mitra. ये लॉन्च किया गया है लोगों की आधार रिलेटेड क्वेरीज को सॉल्व करने के लिए। आगे चलने से पहले मैं आपको बता दूँ कि इसकी अगर आपको फ्री pdf चाहिए, वो हमारे Telegram channel पे आज शाम तक पोस्ट हो जाएगी, अपलोड कर दी जाएगी, वहाँ पर आप बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट डाउनलोड कर सकते हैं। अब बात करते हैं ऑबिचुअरीज की। सो जो हंस मोड्रो, जो कि ईस्ट जर्मनी के लास्ट कम्युनिस्ट लीडर थे, ही पास्ड अवे। इनके बारे में आपको याद अगर रखना है तो आप ये भी याद रख सकते हैं कि जब बर्लिन वॉल फेल हुई थी, उसके थोड़े टाइम बाद ही ही took over and later in the time he also invited opposition forces with the government, but he could not gather the momentum for German reunification. अगर तो आपको ये स्टोरी याद रह जाए बहुत वेल एंड गुड, लेकिन इस अगर आपको ये स्टोरी नहीं भी याद रहती तो आप ये भी सिर्फ याद रख सकते हैं कि ये ईस्ट जर्मनी के लास्ट कम्युनिस्ट लीडर थे जिनका नाम था हैंस मॉड्रो। यहाँ पर उनकी आपको पिक्चर भी दिख रही है, तो ये पॉइंट्स आपको याद रखने हैं। इसके बाद है ललिता लाजमी। ये इंडियन पेंटर थी, बहुत ही फेमस पेंटर थी। शी पास्ड अवे। इनकी भी यहाँ पर आपको पिक्चर दिख रही है। ये जो फिल्म मेकर हैं गुरु दत्त, उनकी सिस्टर हैं। इसके बाद है जावेद खान अमरोही, जो कि एक बहुत ही फेमस एक्टर रहे हैं। ही पास्ड अवे। उन्होंने बहुत सारी फिल्म्स में, बहुत सारे टीवी सीरियल्स में एक्टिंग की है। इनकी one of the noted acting is in film Lagaan. Lagaan में भी इन्होंने एक्टिंग की है और लगान में एक्टिंग के लिए ये कुछ अवार्ड्स में नॉमिनेट भी किए गए थे। ये अलग-अलग दो फिल्म्स में से उनके दो स्टिल्स हैं, उनकी यहाँ पे आपको पिक्चर भी स्क्रीन पे दिख रही होगी। अब बात करते हैं इस वीक के इम्पोर्टेंट डेज के बारे में। सबसे पहले है वर्ल्ड प्रोडक्टिविटी डे, जो कि 12th February को सेलिब्रेट किया जाता है। ये नेशनल प्रोडक्टिविटी काउंसिल के द्वारा ऑर्गेनाइज किया जाता है और इसका ऑब्जेक्टिव है प्रोडक्टिविटी को प्रमोट करना। इसके बाद है डार्विन डे। ये भी फरवरी ट्वेल्व को सेलिब्रेट किया जाता है और ये चार्ल्स डार्विन की बर्थ एनिवर्सरी होती है। इसके बाद है वर्ल्ड रेडियो डे, जो कि थर्टीन फरवरी को सेलिब्रेट किया जाता है। 2023 का इसका थीम था रेडियो एंड पीस। इस दिन को सेलिब्रेट किया जाता है to spread the awareness of the power of audio medium of communication की जो कम्युनिकेशन के ऑडियो मीडियम्स हैं उनकी पावर को स्प्रेड, उनकी पावर की इंपॉर्टेंस के बारे में अवेयरनेस स्प्रेड करने के लिए।
इसके बाद है नेशनल वुमेन्स डे, जो कि फरवरी थर्टीन को सेलिब्रेट किया जाता है। यहाँ पर आपको ध्यान रखना है कि इंटरनेशनल वुमेन डे और नेशनल वुमेन डे दोनों डिफरेंट हैं। जो नेशनल वुमेन डे है, ये इंडिया की नाइटिंगेल सरोजनी नायडू जी की बर्थ एनिवर्सरी को कमेमोरेट करने के लिए सेलिब्रेट किया जाता है। इसके बाद है इंटरनेशनल एपिलेप्सी डे, जो कि फरवरी थर्टीन को ही सेलिब्रेट किया जाता है। इसका एम है एपिलेप्सी डिजीज है जो, उसके बारे में अवेयरनेस स्प्रेड करना। इसके बाद है फाइनेंशियल लिटरेसी वीक, जो कि थर्टीन फरवरी से सेवनटीन फरवरी को सेलिब्रेट किया गया है। इस बार का इसका थीम है good financial behaviour your saviour. तो आपको ये याद रखने हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो, इस वीडियो को लाइक करें, अपने फ्रेंड्स के साथ share, and don't forget to subscribe to my channel. See you in the next video.